तो दोस्तों, क्या आप भी अपने आधार कार्ड में एड्रेस चेंज करना चाहते हैं बट आपके पास कोई भी address proof नहीं है? तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप बिना किसी address proof के अपने आधार कार्ड में जो एड्रेस है उसको चेंज कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो video को एंड तक जरूर देखना। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ashiniki knowledge में। तो दोस्तों, इससे पिछली video में हमने बताया था कि आप किस तरीके से certificate for Aadhaar update form को फिलअप कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप बिना किसी address proof के अपने आधार कार्ड में जो एड्रेस है उसको चेंज कर सकते हैं। तो जो है हमने उसको फिलअप कर लिया है, उसमें हमारी विलेज पंचायत या प्रधान जी के साइन और स्टैम्प भी लग चुका है, हमारे पास फॉर्म फिलअप है। तो आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से बिना किसी address proof के ऑनलाइन अपने आधार कार्ड में जो एड्रेस है उसको चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों, ले चलता हूं मैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर और बताता हूं स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से आप बिना किसी address proof के अपने आधार कार्ड में जो एड्रेस है उसको चेंज कर सकते हैं। तो गाइस, आधार कार्ड में एड्रेस को अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको कोई सा भी ब्राउज़र जो है ओपन कर लेना है और यहाँ पर जो है आपको सर्च करना है UIDAI, जो कि आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट है। और जब आप आधार कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस जो है आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर सेकंड ऑप्शन update आधार में अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा ऑनलाइन पर आपको क्लिक कर देना है और प्रोसीड टू update आधार पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा फिल करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, जहां जो ओटीपी आपको यहां पर एंटर ओटीपी पर डालना होगा। दोस्तों, आधार कार्ड नंबर और कैप्चा फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड कर दिया जाता है, जो कि हमको एंटर ओटीपी पर डालना है। तो यहाँ पर हमारे पास ओटीपी आ चुका है और लॉगिन करते हैं। उसके बाद अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर एड्रेस पर क्लिक करते हैं और प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। और यहाँ पर यह बता रहा है कि आप नेम एक टाइम ही अपडेट कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ एक टाइम ही अपडेट कर सकते हैं, जेंडर एक टाइम ही आप अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो है एड्रेस दिखा रहा है। तो दोस्तों, केयर ऑफ में आपको हस्बैंड का नाम डालना है और उसके बाद यहाँ पर हाउस, बिल्डिंग, अपार्टमेंट, स्ट्रीट। तो गाइस, सारी डिटेल फिलअप करने के बाद आपको नीचे वैलिड डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जो कि विलेज पंचायत द्वारा हमने फिलअप कर रखा है। अगर आपको नहीं पता ये फॉर्म आपको कैसे भरना है तो हमने लेटेस्ट इससे पिछली वीडियो में बता रखा है सारा प्रोसेस, तो आप उसको फिलअप कर सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि certificate of address issued by village panchayat head. तो यहाँ पर जो है गांव का मुखिया, आपका प्रधान या विलेज पंचायत जो भी है वो अपनी स्टैम्प और साइन करके फॉर्म को फिलअप आपके पास देता है। तो यहाँ पर जो है हमारे पास यही डॉक्यूमेंट है, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर डॉक्यूमेंट को जो है हम अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो है डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है और उसके बाद प्रीव्यू पर हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम प्रीव्यू पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एड्रेस चेंज हो चुका है, हमने फॉर्म को भी अपलोड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा फिलअप करेंगे और सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर फिर से एक ओटीपी जाएगा जो कि हमको यहाँ पर फिलअप करना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, हमको उसको यहाँ पर डालना है और उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद I hereby confirm that पर क्लिक करके मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। तो गाइस यहाँ पर आपको जो है पचास रुपये की पेमेंट करनी होगी। आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से। उसके बाद सारी डिटेल फिलअप करने के बाद आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो कि आपको यहाँ पर डालना है, तो मैं यहाँ पर ओटीपी डाल देता हूँ। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको यूआरएन नंबर मिल चुका है। ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल देख सकते हैं आप। तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट वगैरह रख सकते हैं या आप इसको सिंपली डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो जो है आपका जो है ये फॉर्म आपका यूआरएन नंबर डाउनलोड हो जाएगा। तो यूआरएन नंबर जब भी आप इसका स्टेटस चेक करेंगे कि यह अपलोड यह रेडी हो चुका है या नहीं, तो आप वहाँ पर चेक स्टेटस पर क्लिक करके अपना यूआरएन नंबर डाल के चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जो भी अपने आधार कार्ड में एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं बिना किसी address proof के। तो दोस्तों बहुत जल्दी मिलेंगे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और हाँ, सब्सक्राइब जरूर करना।